नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे न्यूज़ यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं बहुत ही बड़ी घोषणा। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं पेंशन को लेकर, जिसमें आपकी सीधे तीन महीने की सैलरी आपके खाते में आएगी। तो हम आपको इस वीडियो के माध्यम से डिटेल से बताएँगे। जुड़े रहिए दोस्तों हमारे साथ इस वीडियो के लास्ट तक। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे चैनल पर फ़र्स्ट टाइम विज़िट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले, साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ। जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ और पेंशनर से संबंधित न्यूज़ आती है उसका नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुँच के। तो आइए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मोदी सरकार ने पूर्व कर्मचारियों के लिए बड़ा ऐलान। दरअसल अब पूर्व जो कर्मचारियों को तीन महीने का वेतन दिया है। केंद्र सरकार ने कर्मचारी राज्य बीमा निगम के तहत अटल बीमित व्यक्ति कल्याण योजना यानी कि ए बी वी के वाई को 30 जून 2022 तक बढ़ा दिया गया है। ए बी वी के वाई को 2018 से उन लोगों को रोज़गार के अवसर प्रदान करने के लिए लॉन्च किया गया था जिन्होंने कोरोना महामारी के दौरान अपनी नौकरी खो दी थी। दोस्तों, योजना के तहत बीमित लोगों को बेरोजगारी भत्ता का भुगतान भी किया जाएगा। ए बी वी के वाई को दो साल के लिए जो प्लाइट आधार पर शुरू किया गया था, जिसका उद्देश्य उन लोगों को राहत देना था जो कोरोना महामारी के दौरान बेरोजगार रह गए थे। अब इस योजना को जून 2022 तक बढ़ा दिया गया है। इस योजना के तहत बीमित लोगों को बेरोजगारी भत्ता का भुगतान किया जाएगा। विभिन्न कारणों से उनकी नौकरी जो गंवाने वाले तीन महीने के वेतन का पचास फ़ीसदी मिलता है। दोस्तों, वे लोग जिन्हें हित बीमा पॉलिसी द्वारा सुरक्षित है, बीमित की श्रेणी में आते हैं। ईएसआई योजना के अंतर्गत आने वाले कर्मचारियों के लिए लाभ। जी हाँ दोस्तों, कर्मचारियों को ईएसआई जो योजना के अंतर्गत आते हैं ए बी वी के वाई का लाभ उठा सकते हैं। हर महीने कर्मचारी के वेतन में ईएसआई अंशदान काटा जाता है। एक बीमित व्यक्ति इस प्रक्रिया में आने वाले जो अंतिम नियोक्ता को शामिल किए बिना सीधे ईएसआईसी शाखाओं में दावा कर सकता है। रिपोर्ट के अनुसार महामारी के बाद से कम से कम पचास हज़ार लोग इस योजना से लाभान्वित हुए हैं। योजना के विस्तार की घोषणा करने का निर्णय उत्तराखंड के ऋषिकेश में आयोजित ईएसआईएस के जो एक सौ पचासवीं बैठक में लिया गया और केंद्रीय श्रम रोज़गार मंत्री भूपेंद्र यादव ने इसकी घोषणा की थी। जी हाँ दोस्तों, योजना के लिए कैसे आपको आवेदन करना है वो भी हम आपको बताते हैं। इसमें जो फर्स्ट जो स्टेप आपको करना है, यदि आप ए बी वी के वाई के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आपके जो आधिकारिक वेबसाइट है A V V K Y form download करना होगा और आप इस लिंक पर क्लिक करके वेबसाइट पर जा सकते हैं। दोस्तों, ये दिखाया गया है जो इसकी वेबसाइट है और इसमें जो सेकंड स्टेप होगा, फार्म में सभी जो आवश्यक विवरण भरें और निकटतम ई एस आई सी शाखा में जमा करें। जी हाँ दोस्तों, ई एस आई सी के अधिकारी जो पोर्टल पर जाएं। आवेदन को वेबसाइट के होम पेज पर आ, आना है। जी हाँ दोस्तों, होम पेज पर अटल बीमित व्यक्ति कल्याण योजना लिंक पर क्लिक करें। लिंक पर क्लिक करने के बाद यह पीडीएफ जो फॉर्मेट में एप्लीकेशन फॉर्म को खोलना है। आप सिस्टम में फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं और आवेदन फॉर्म है वो भी भरना शुरू कर सकते हैं। ई एस आई सी अटल बीमित व्यक्ति कल्याण योजना ऑनलाइन पंजीकरण फॉर्म 2021 जो ये दिया गया है दोस्तों, इस पर क्लिक कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। ये थी आज की हमारी लेटेस्ट अपडेट। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। तो मिलेंगे ऐसे बड़े अपडेट के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय जवान, जय किसान।